जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। इस नए वर्ष 2022 की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। माता रानी इस वर्ष आपकी हर इच्छा को पूरा करे। तो आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं नए वर्ष 2022 के प्रथम माह जनवरी माह के कन्या राशि फल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए इस वर्ष की शुरुआत कैसी होने वाली है, ये प्रथम माह कन्या राशि के लोगों के लिए किस तरह के परिवर्तन उनके जीवन में लेकर आया है, आपके कार्यक्षेत्र में किस तरह के बदलाव देखने को मिलेंगे, आपकी आर्थिक स्थिति इस वर्ष की शुरुआत से कैसी रहेगी, लाभ मिलेगा कि नहीं, प्रेम जीवन इस वर्ष कैसा रहेगा, इस महीने में पारिवारिक जीवन जनवरी माह में क्या होगा और विद्यार्थियों के लिए ये महीना कैसा रहने वाला है। साथ में जानेंगे वीडियो के अंत में कुछ महत्वपूर्ण उपायों के बारे में भी। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो ये जनवरी माह 2022 का कन्या राशिफल है और कन्या राशि के लोगों के लिए ये जनवरी का महीना बड़े अच्छे परिणाम लेकर आया है। खास तौर पर कार्यक्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए, नौकरी पेशा लोगों के लिए बहुत उत्तम फल देखने को मिलेंगे। इस महीने में आपकी राशि के दसम भाव में मंगल और राहु की युति है, जो आपके हर अधूरे पड़े कार्य को पूरा करने में मदद करेगी। इससे आप और अधिक मेहनत करेंगे और अपने सहकर्मियों और अधिकारियों से प्रोत्साहन प्राप्त कर पाएंगे। दूसरी तरफ अगर आप व्यवसाय से जुड़े हैं, किसी तरह का व्यापार करते हैं, तो आपको इस समय अनुकूल फल देने के योग बन रहे हैं। व्यापार विस्तार के लिए ये महीना बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। आप कुछ अच्छे निर्णय ले पाएंगे। पार्टनरशिप में आप कामकाज करते हैं तो अपने साझेदारी से अपने संबंध बेहतर बनाकर चलने की आवश्यकता होगी, क्योंकि तभी आप एक दूसरे के विचारों को जानकर अपने व्यापार को आगे बढ़ा पाएंगे। अब शिक्षा की देखें तो इस महीने में पंचम भाव में उपस्थित शनि और बुध की युति विदेश में जाकर पढ़ाई करने वालों का सपना पूरा कर सकती है, शुभ फल देने की योग बना रही है। दूसरी तरफ आपकी राशि में छठे भाव में गुरु बृहस्पति बैठे हैं, जो थोड़ा आलस में वृद्धि कर सकते हैं और ये आलस प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे बच्चों के लिए काफी नुकसानदायक होगा और आपने ध्यान नहीं दिया तो आपको कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। तो इसीलिए आलस को त्याग कर अतिरिक्त मेहनत की तरफ ध्यान देना होगा ताकि आप अच्छे फल प्राप्त कर सकें।
अब विस्तार से जानते हैं। पहले हम जब बात करेंगे कार्यक्षेत्र के बारे में, तो कन्या राशि के लोगों के लिए करियर की दृष्टि से ये महीना उत्तम रहेगा। नौकरी करने वाले जातकों के लिए महीने की शुरुआत बहुत ही शुभ तरीके से होगी। मंगल का आपकी राशि के दसम भाव में होना आपके कार्यस्थल पर आपके हर सपने को पूरा करने का काम करेगा। आप अपने काम को पूरे ध्यान और लगन के साथ करते दिखाई देंगे। दसम भाव पर सूर्य की दृष्टि भी होगी, जो आपकी मेहनत और आपके कार्यस्थल पर अपनी स्थिति को मजबूत करने में मदद करेगी। आपको अपने सहकर्मियों का साथ मिलेगा, अपने वरिष्ठ अधिकारियों का सहयोग भी मिलेगा और आप खुद को बेहतर करने की तरफ ज्यादा ध्यान देंगे। उसके लिए बहुत अधिक प्रयास भी करेंगे, मेहनत भी करेंगे और ये प्रभाव, ये असर आपकी कार्यक्षमता पर देखने को मिलेगा। नौकरी करने वाले लोगों को इस महीने में पदोन्नति मिलने की भी संभावना बनी हुई है। आपकी कामकाज का दायरा बढ़ेगा और वो जातक जो नौकरी बदलने के बारे में सोच रहे हैं, उन्हें इस महीने के उत्तरार्ध में किसी अच्छी कंपनी से नौकरी का अवसर मिलने का योग भी है। लेकिन किसी भी निर्णय पर पहुंचने से पहले आपको किसी विशेषज्ञ या अपने बड़ों से, अपने साथियों से सलाह मशवरा जरूर करना चाहिए। अब बात करते हैं व्यापारियों की। व्यापारियों के लिए इस महीने में बहुत अधिक अनुकूल फल मिलने की संभावना है। आप बस सही योजना बनाएं और अगर आप निवेश के किसी कामकाज से जुड़े हुए हैं तो वहां आप अपना काम का विस्तार करने में सफल होंगे। पार्टनरशिप में व्यापार करते हैं, कोई भी आप काम करते हैं तो वहां थोड़ा ध्यान देना होगा, अपने संबंधों को बेहतर बनाने की कोशिश करनी होगी, क्योंकि खराब संबंध आपके व्यापार को प्रभावित करेगा, आपके व्यवहार को भी प्रभावित करेगा। वो जातक जो अकेले बिजनेस करते हैं उनके लिए इस महीने में अच्छी स्थितियां बनेंगी। आप अपने संपर्कों में इजाफा कर पाएंगे। किसी यात्रा का योग भी है, कामकाजी यात्रा होगी तो वहां से भी अच्छे लाभ अर्जित कर पाएंगे। राहु की स्थिति आपके नवम भाव में आपको अच्छे रिजल्ट देने का कार्य करेगी। अब आर्थिक स्थिति की बात करते हैं तो कन्या राशि के लोगों के लिए आर्थिक तौर पर यह महीना मध्यम होगा। आपके खर्चे बढ़ सकते हैं, आय भी होगी लेकिन खर्चे बढ़ सकते हैं, तो खर्चों का कंट्रोल करना होगा। और कई ग्रहों का योग एक साथ होगा जो आपके खर्चे और आय के बीच में सामंजस्य करने में मदद करेगा, जिसकी वजह से आप हर तरह की चुनौती पर जीत हासिल कर पाएंगे। जो उत्तरार्ध का महीना होगा उसमें धन पक्ष के लिहाज से अच्छा अनुकूल समय है। आप अलग-अलग माध्यमों से धन प्राप्त कर पाएंगे, बैंक बैलेंस बढ़ाने में सफल होंगे और कई जातकों को सरकारी क्षेत्र से भी लाभ मिलने का योग है। बिजनेस से जुड़े लोगों को इस महीने अच्छी सफलता प्राप्त होगी।
व्यापारी भी अपने अच्छे मुनाफा अर्जित कर पाएंगे। आपका कोई पूर्व बैंक लोन या पुराना कोई कर्ज इस महीने चुक सकता है, जिससे आपको बेहद खुशी मिलेगी और आपको काफी संतुष्टि भी होगी। अब बात कर लेते हैं प्रेम, वैवाहिक और पारिवारिक जीवन। तो कन्या राशि के लोगों के लिए जनवरी का महीना प्रेम जीवन में थोड़ा सा परेशान करने वाला हो सकता है। पंचम भाव में शनि और बुध आपकी लव लाइफ में थोड़ा परेशान कर सकते हैं। किसी तरह की बहसबाजी से बचना होगा, किसी तरह की गलतफहमी से बचना होगा, वरना रिश्तों में कमजोरी आ सकती है। इसलिए सोच समझकर ही कदम उठाएं, जो भी उठाएं। अगर आप शादीशुदा हैं तो दाम्पत्य जीवन के लिए ये समय सामान्य है। जीवन साथी को थोड़ी हल्की फुल्की स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां हो सकती हैं। बाकी आप दोनों मिलकर पारिवारिक दायित्व निभाने में सक्षम होंगे। आपका रिश्ता मजबूत होगा, एक दूसरे के प्रति प्रेम भी बढ़ेगा। पारिवारिक जीवन के लिए ये महीना बहुत उत्तम है। चतुर्थ भाव में शुक्र और सूर्य की युति आपके पारिवारिक जीवन में खुशियां लेकर आएगी। घर का वातावरण आपका शांत रहेगा, घर के सदस्यों के बीच में अच्छी बॉन्डिंग होगी, बड़े बुजुर्गों का स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। आप अपने घर परिवार के जातकों का सहयोग करते दिखेंगे। तो ये महीना पारिवारिक जीवन के लिहाज से भी अच्छा है। आप स्वास्थ्य की बात कर लेते हैं इस महीने में, तो स्वास्थ्य में कुछ मिले जुले परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। पंचम भाव में मौजूद शनि और बुध छोटी मोटी समस्या दे सकते हैं, तो आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा और पेट से जुड़े रोग कुछ परेशानी का कारण बन सकते हैं। गुरु भी आपकी राशि के छठे भाव में है, तो सेहत के प्रति सावधानी जरूर बरतनी है। अपना पौष्टिक आहार लें और समय पर व्यायाम करते रहेंगे, तब आप परिस्थितियों को कंट्रोल कर सकते हैं। अब उपाय की बात करते हैं कि इस महीने में कौन से उपाय हैं जो आपके लिए सबसे उत्तम रहेंगे। तो एक तो गायत्री मंत्र का जप करना आप शुरू करें। गायत्री मंत्र का जप दिन में एक माला आप कर सकते हैं और प्रतिदिन सूर्य को तांबे के लोटे से जल देना शुरू करें। प्रतिदिन सुबह को आप ये कार्य करते हैं तो ये महीना आपके लिए सूर्य के प्रभाव से उत्तम रहेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।